Punjabi singer Diljit versus Kangana, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे इन्हीं दोनों के बारे में। दोस्तों मैं सबसे पहले तो आपको बता दूं, दिलजीत जो पंजाबी सिंगर है उनको सैल्यूट करना चाहता हूं। उन्होंने पूरे देश के सामने कंगना को, क्या कहूं मैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा दोस्तों, मैं खुश भी हूं अंदर से और कंगना ने जो जो ट्वीट कुछ भाषाएं लिखी हैं उसको लेकर गुस्सा भी हूं। दोस्तों दिलजीत को मैं सैल्यूट करना चाहूंगा, उन्होंने औकात दिखा दी है कंगना की और असलियत सामने दिखा दी कि किस तरीके की ये भाषा बोलती हो, कितनी गंदी भाषा बोल सकती है ये कंगना आंटी। दोस्तों आपने सुना होगा दिलजीत और कंगना के बीच बहुत तकड़ी ट्विटर फाइट भी हुई है, जहां पर सबसे पहले शुरुआत करी कंगना रावत, kangana ranaut ने फार्मर को लेकर, जो फार्मर चल रहा है, प्रोटेस्ट चल रहा है उसको लेकर, वहीं दिलजीत चुप नहीं रह सकते। दोस्तों कोई भी चुप नहीं रह सकता क्योंकि उन्होंने इस तरीके की भाषा लिखी है। बस मैंने भी पढ़ा है, सब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, पहले ही पढ़ लिया है, ऐसी ऐसी भाषाएं लिखी हैं दोस्तों कि मुझे भी अंदर से गुस्सा आ रहा है। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको इस वीडियो में ये सारी चीजें बताना चाहता हूं कि दिलजीत और कंगना की लड़ाई कैसे शुरू हुई है ट्विटर पे, यानी सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों ये जो लड़ाई शुरू हुई है ये कंगना के एक ट्वीट से शुरू हुई है। कंगना ने एक ट्वीट किया कि हा हा हा, ये she is the same dadi who feature in the Time magazine for being the most powerful India, Indian and she is available in hundred rupees. दोस्तों कंगना ने ट्वीट ये किया कि ये वही दादी है जिन्होंने शाहीन बाग प्रोटेस्ट किया था और साथ के साथ ये वही दादी है जिसकी फोटो टाइम मैगजीन में छपी थी। दोस्तों फार्मर प्रोटेस्ट में एक दादी, बूढ़ी दादी का फोटो ट्वीट कर कर इन्होंने ये ट्वीट किया kangana ranaut से। अब दिलजीत कैसे चुप बैठ जाते और जवाब भी देना था, बहुत से लोगों ने जवाब भी दिया और दिलजीत ने कुछ अच्छी तरीके से जवाब दिया और औकात दिखाई। दोस्तों यहीं से लड़ाई शुरू होती है। दिलजीत ने उन्हीं दादी जो फार्मर, जो हमारी बूढ़ी दादी है पंजाब की हैं, जिनका नाम है महिंदर कौर जी, उन्होंने एक वीडियो शेयर करते हुए लिखा दिलजीत ने, रेस्पेक्टिव महिंदर कौर जी, अरे सुन ले नीन विद प्रूफ कंगना टीम, बड़ा इन्ना भी नहीं अन्ना होना चढ़दा, कुछ भी बोली तेरी चंडी। तो सर मुझे पंजाबी तो इतनी अच्छी आती नहीं है, आप शायद समझ रहे होंगे। उन्होंने यही लिखा है कि आप कंगना आप कुछ भी बोलती हैं आप खुद ही सुन लीजिए, रेस्पेक्टेड महेंद्र जी, महिंदर कौर जी लिख के इन्होंने लिखा है। अब दोस्तों कंगना, अब यहां से लड़ाई शुरू हो जाती है। अब कंगना लिखती है, ओ करण जौहर के पालतू जो दादी शाहीन बाग में अपनी सिटीजनशिप के लिए प्रोटेस्ट कर रही थी, वो बिलगीस बानो दादी जी फार्मर के एमएसपी के लिए भी प्रोटेस्ट करती हुई दिखी। महेंद्र कौर जी को तो मैं जानती भी नहीं, क्या ड्रामा चलाया है तुम लोगों ने, स्टॉप this right now. दोस्तों इस ट्वीट में करण जौहर का भी लिया है। अब करण जौहर सोच रहे होंगे मैं तो इन दोनों के बीच में कहीं था भी नहीं, ना ही मैं प्रोटेस्ट में था शाहीन बाग के, ना हूं मैं फार्मर के प्रोटेस्ट में हूं, ये कंगना मुझे हर ट्वीट में क्यों खींच कर ले आती है। अब दोस्तों कंगना ने फिर एक और ट्वीट लिखा, देखिए आप, सुनो गिद्दो, मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी मत समझना, मैं सब देख रही हूं किस किस तरीके से तुम झूठ बोलकर मासूमों को भड़का रहे हो और उनको इस्तेमाल कर रहे हो। जब शाहीन बाग की तरह इन धन्नों का रहस्य खुलेगा तो मैं एक शानदार स्पीच लिखूंगी और तुम लोगों का मुंह काला करूंगी। बब्बर शेरनी अपने आप को लिख रही हैं बब्बर शेरनी और कह रही हैं जैसे शाहीन बाग का रहस्य खुला है वैसे ही फार्मर का जो प्रोटेस्ट का रहस्य खुलेगा, मैं एक शानदार स्पीच लिखूंगी और तुम्हारा मुंह काला करूंगी। दिलजीत के लिए लिख रही है कंगना रनौत। दोस्तों दोस्तों यानी इनका मतलब इन्होंने आतंकवादी तो बोल दिया, जो शाहीन बाग में लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उन सबको आतंकवादी ये बोल चुकी है और इन्होंने फार्मर को भी आतंकवादी बोल चुकी है ये कंगना रनौत। अब दोस्तों दिलजीत ने लिखा, तेनू जितने लोगों के साथ फिल्म की तो उन सबकी पालतू है, फिर तो लिस्ट लंबी हो जाएगी मालकों की, इन बॉलीवुड वाले नहीं पंजाब वाले हैं, हिकती विच सिड्डे। झूठ बोलकर लोगों को भड़काना और, और इमोशन से खेलना तो आप अच्छे से जानती हो। ये दिलजीत ने सीधा का सीधा औकात दिखाई कंगना की और सीधा का सीधा मुंह पर जवाब दिया। अब दोस्तों कंगना ने फिर लिखा, ओ चमचे, आप इनकी भाषा देखिए, ओ चमचे चल तू जिन जि, जिनकी चाट चाट के काम लेता है, भाषा पे ध्यान दिए, मैं उनकी रोज बजाती हूं, ज्यादा मत उछल, मैं कंगना रनौत हूं, तेरे जैसे चमची नहीं जो झूठ बोलूं। मैंने सिर्फ और सिर्फ शाहीन बाग वाली प्रोटेस्टर पे कमेंट किया था, if anyone can prove otherwise I will apologise apologise. अब दोस्तों दिलजीत ने फिर इसका जवाब दिया कंगना रनौत को, बोलन तो तमीज नहीं तेनू, तुझे कोई तमीज नहीं है कंगना, कैसी दी मां बहन नू, औरत होके तू तू दूजे नू तू हंड्रेड हंड्रेड रुपए वाली दस दिन है, सड़े पंजाब दियन मावा सड्डे लाए रब ने ऐतन भूत नहीं ते खाकुर नू सेठ लिया तू पंजाबी गूगल कर ली। दिलजीत ने किया है कि पंजाबी समझ में नहीं आती है तो आप पहले गूगल कर लिए। दोस्तों पंजाबी मुझे भी नहीं आती, पर मैं समझ चुका हूं कि बोलो दी तमी, तुझे कोई तमीज़ नहीं है, तू एक बूढ़ी औरत बूढ़ी औरत को और एक औरत होके तू उनसे इतनी गंदी गंदी मतलब इस तरीके की भाषा बोल रही हो, कह रही है कि सौ सौ रुपये में अवेलेबल है फार्मर प्रोटेस्ट के लिए, यानी किसानों के आंदोलन में ये सौ सौ रुपये लेकर आंदोलन कर रही है। ये इस तरीके की भाषा तूने बोली है, बड़े ही शर्म की बात है दोस्तों। अगला ट्वीट आता है कंगना का, सुन लिए।
पंजाबी समझ नहीं, समझ में आती है मुझे, उसने जवाब दिया पंजाबी मुझे समझ आती है। जिन्होंने दिल्ली में रियोट करवाया, खून की नदियां बहाई, दंगे करवाए, उनको डिफेंड करते हुए शर्म नहीं आती? तुझे क्या शर्म आएगी? कैसे काम देता है सबको पता है। यानी कह रही है कि तू उन लोगों को डिफेंड कर रहा है जिन्होंने नदियां बहाई हैं दिल्ली रियोट में, दंगों में, और तू उन्हें डिफेंड कर रहा है, जबकि दिलजीत सिर्फ और सिर्फ किसानों के लिए खड़े हो रहे हो, किसानों की बात कर रहे हैं, और ये बीच में पता नहीं कहां कहां से बातें ला रही है। गल के अब दिलजीत का ट्वीट आता, गल कहनू दू हो रही है, किधर नूर आ रही है, दिमाग ठीक है तेरा, कल ना घुमा, सीधा जवाब दे, जो भूख नहीं, नहीं तू सदिया मौला दे, आके गल सडियन मावन नाल जीना तू सौ रुपए दी सड्डी सारी हीरोइन गिरी खाद में निकल दी। दिलजीत ने कहा है कि तू कहां को लेकर जा रही है बात, सीधा जवाब दे, और तुझे अगर असलियत देखनी है सौ सौ रुपए वाली दादी की तो तू आकर दादी से आकर मिल और प्रोटेस्ट में आकर मिल और देख असलियत किसानों की और देख पंजाबियों की असलियत। ये दिलजीत ने जवाब दिया। दोस्तों वहीं कंगना ने, ओ दम्बो बात वही है जब किसी की सिटीजनशिप गई है नहीं, सिटीजनशिप गई नहीं है तो शाहीन बाग दादी ने किसके कहने पे प्रोटेस्ट किया? जब एमएसपी हटाया ही नहीं है तो फिर वही दादी किसके भेजने पे फार्मर प्रोटेस्ट में हिस्सा ले रही है? कौन उसको पीछे से प्रमोट करता है when she speak? दोस्तों इसको लेकर दिलजीत ने फिर लिखा, आजा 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 ओ बद दिमाग बदतमीज गल ओ रही जिस मानू तू सौ रुपए दिहाड़ी कह रही है, ओ बेबे दत्त जवाब सुन लिया यहाँ दोबारा भेजा, आवा गल ना घूमा हूँ गल कर नहीं भिजवादा, जोड़ तू बॉलीवुड चलदा होना तेरा पंजाब नल नहीं चलना। दोस्तों ये ट्वीट करने के बाद दिलजीत का, उसके बाद kangana ranaut दिलजीत को ब्लॉक कर देती हैं। दोस्तों ये फाइट इस तरीके से शुरू हुई और इस तरीके से एंड हुई। यानी पहला ट्वीट जो किया था वो कंगना ने किया था, उसके बाद दिलजीत ने किया, और लास्ट ट्वीट जो है फिर दिलजीत का ही है, और उसके बाद कंगना ने दिलजीत को ब्लॉक कर दिया। दोस्तों आप भाषा देख सकते हैं कंगना की। दोस्तों दिलजीत ने तो पंजाबी में लिखा, मुझे कुछ समझ में आया कुछ नहीं समझ में आया। जो लोग आप जानते होंगे, आप पंजाबी जानते होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा, पर मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया। पर दोस्तों आप देख सकते हैं एक बूढ़ी औरत बूढ़ी दादी को कह रही है कि ये सौ सौ रुपए में अवेलेबल है फार्मर प्रोटेस्ट में। ये वही दादी है जो शाहीन बाग में प्रोटेस्ट कर रही थी, उससे इन्होंने बस दोस्तों क्या कहे, आरएसएस तो भारतीय जनता पार्टी की बोली बोल रही है, वाई प्लस सिक्योरिटी मिल गई है, किसानों की तो वाई प्लस सिक्योरिटी नहीं है। किसान तो आप पूरे देश भर का अन्नदाता है, वो हमारे देश भर के लोगों को पेट भरता है। अब वो किसान ही सड़कों पर है। आठ दिसंबर में, आठ दिसंबर को भारत बंद है। मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि इस आठ दिसंबर का किसानों के लिए खड़े रहें, भारत बंद का पूरा समर्थन करें। मैं भी समर्थन करता हूं। चलिए आपकी क्या प्रतिक्रिया इस पर आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपने जरूर बताइएगा। इस वीडियो ज्यादा से शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा दोस्तों आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।